X versus iPhone XS detail camera comparison in 2024, क्योंकि दोनों का डिजाइन एंड डिस्प्ले तो बिल्कुल सेम है, लेकिन बहुत ज़्यादा लोग कंफ्यूज है कि इन दोनों में से कैमरा किसका ज़्यादा अच्छा देखने को मिलता है, क्योंकि दोनों की बैक पे हमें 12 12 मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिलता है और फ्रंट पे भी हमें 7 मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिलता है, लेकिन दोनों की पिक्सल साइज के अंदर फ़र्क है। जो कि iPhone XS है इसका पिक्सल साइज 1.4 है, जबकि अगर iPhone X की बात करें तो इसका पिक्सल साइज 1.22 है, जो कि कितना मैटर करता है वीडियोग्राफी एंड पोर्ट्रेट वगैरह के अंदर, वो आगे चल के मैं आपको वीडियो में बताता हूँ।
दोनों के कैमरा फीचर की बात करें तो आपको फोटो देखने को मिलता है, पोर्ट्रेट मोड देखने को मिलता है, जबकि iPhone XS के अंदर आप ब्लर को कम ज़्यादा कर सकते हैं, जबकि iPhone XS की बात करें तो इसमें आपको ब्लर ज़्यादा कम करने का ऑप्शन देखने को नहीं मिलता। उसके बाद अगर दोनों की वीडियो रिकॉर्डिंग की बात करते हैं तो बैक कैमरा से दोनों मोबाइल 4K 60 FPS तक रिकॉर्ड कर सकते हैं और फ्रंट कैमरा से आपको 1080p 30 FPS maximum recording देखने को मिलती है iPhone X के अंदर, जबकि XS में आप 1080p 60 FPS तक वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। बाकी Slow motion वगैरह आपको देखने को मिलता है और पैनोरामिक वगैरह देखने को मिलता है। तो आज ये भी इनके कैमरा सैंपल की तरफ।
वीडियो रिकॉर्डिंग दोनों मोबाइल में 1080p 60 fps के ऊपर हो रही है, जहाँ पे आप क्लियर देख सकते हैं कि जो iPhone XS है वो शेडो एरिया को ज़्यादा अच्छे से मैनेज कर पा रहा है, जबकि iPhone X थोड़ा सा डार्क साइड पे लेके जा रहा है। और एक बार मैं आपको इसकी डायनामिक रेंज ज़रूर दिखा देता हूँ कि यहाँ पे बिल्कुल टॉप के ऊपर सूरज है, तो आप देख सकते हैं कि दोनों में से कौन सा फ़ोन ज़्यादा बेहतर है। मेरे हिसाब से अगर आप iPhone XS की बात करते हैं तो वो थोड़ा सा ब्राइटर साइड पर है, जबकि X जो है वो थोड़ा सा डार्क साइड पर जा रहा है, जिसमें नेचुरल थोड़ी सी ट्यून ज़्यादा देखने को मिल रही है। एक बार घूम के मैं आपको इनके फ्रेम शिफ्ट भी दिखा देता हूँ कि दोनों में से फ्रेम स्मूथ किसके ज़्यादा देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि दोनों में से फ्रेम एग्जैक्टली सेम स्मूथ देखने को मिलते हैं। और एक बार चल के मैं आपको इनकी स्टेबलाइजेशन भी दिखा देता हूँ कि दोनों में से स्टेबल वीडियो किसकी ज़्यादा देखने को मिलती है। तो स्टेबलाइजेशन वाइज मुझे iPhone XS जो है वो लाइटली इंप्रूव लग रहा है, लेकिन ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। ओवरऑल तकरीबन सेम सेम रिजल्ट देखने को मिल रहा है। और अगर दोनों के फोकस शिफ्ट की बात करते हैं तो वो मैं आपको दिखा देता हूँ 1080p 60 fps के ऊपर। ये मैंने बैक पर फोकस किया और लीव्स के ऊपर फोकस शिफ्ट कर दिया। दोनों को फोकस एग्जैक्टली सेम और बहुत ही स्मूथ देखने को मिलता है, तो फोकस में इतना डिफरेंस नहीं है।
ये वाली वीडियो रिकॉर्डिंग 4K 60 fps के ऊपर हो रही है। दोनों मोबाइल में चेहरे पे डिटेल्स आप देख सकते हैं, जबकि जो ब्लैक साइड है जैसे कि बेड वगैरह है उसको iPhone X बहुत ज़्यादा ब्लैक कर रहा है, मतलब जो डार्कर एरिया है ना उनमें बहुत ही ज़्यादा डार्क साइड पे जा रहा है, जबकि XS well maintain कर रहा है। और बैक साइड पे HDR भी आप देख सकते हैं कि iPhone XS का ज़्यादा बेहतर है अगर आप iPhone X से कंपेयर करते हो तो। और जो फ्रेम की बात करते हैं तो वो तो दोनों के ही स्मूथ देखने को मिलते हैं। iPhone का जितना मर्जी पुराना मॉडल हो एप्पल का, वो फ्रेम शिफ्ट में कोई भी जिटर वगैरह नहीं देता। और दोनों में एक बार चल के मैं आपको स्टेबलाइजेशन भी दिखा देता हूँ कि दोनों का स्टेबलाइजेशन में किसका ज़्यादा स्टेबल वीडियो देखने को मिलती है। तो यहाँ पे मैं चल रहा हूँ और सीढ़ियाँ उतरता हूँ तो आपको स्टेबलाइजेशन का आइडिया हो जाएगा। तो स्टेबलाइजेशन में दोनों फ़ोन ही हल्का हल्का जिटर ज़रूर दे रहे हैं। 4K में स्टेबलाइजेशन दोनों फ़ोन की ही मुझे कम देखने को मिल रही है। और एक बार मैं आपको इनके ये फोकस दिखा देता हूँ। ये मैंने बैक साइड पे फोकस किया और लीव पे फोकस शिफ्ट कर दिया, फोकस 4K पे भी दोनों फ़ोन का एग्जैक्टली सेम एंड फास्ट देखने को मिलता है। लाइटली सी डायनेमिक रेंज ज़्यादा बेहतर है iPhone XS की, और उसके साथ साथ आपको स्टेबलाइजेशन में हल्का सा फ़र्क देखने को मिलता है।
ये वाली वीडियो रिकॉर्डिंग दोनों मोबाइल के फ्रंट कैमरा से हो रही है, जहाँ पे XS के अंदर हमें 1080p 60 देखने को मिलता है, जबकि अगर iPhone X की बात करते हैं इसमें 1080p 30 fps देखने को मिलता है। जो क्लियर हमें फ़र्क देखने को मिल रहा है ना, वो डेफिनेटली बहुत जिटर जिटर फील हो रहा है iPhone X के सामने, XS के सामने X का, क्योंकि इसमें फ्रेम कम देखने को मिलती है। और डायनेमिक रेंज वगैरह दोनों की फ्रंट कैमरा से बहुत बुरी देखने को मिल रही है और बहुत ज़्यादा क्लोजअप हैं। अगर व्लॉगिंग करनी भी हो तो इससे ज़्यादा आप दूर नहीं जा सकते, आप दोनों फ़ोन में देख सकते हैं। तो बाकी ओवरऑल फ्रंट कैमरा में मुझे दोनों मोबाइल ही बिल्कुल पसंद नहीं आते। बस ये है कि चेहरे की डिटेल थोड़ी नेचुरल रख लेते हैं और शार्पनेस अच्छी देखने को मिलती है दोनों फ़ोन।
बात कर लेते हैं पिक्चर क्वालिटी की। अगर पिक्चर क्वालिटी की बात करते हैं तो पहली नज़र में आपको दोनों फ़ोन में ज़्यादा डिफरेंस फील नहीं होने वाला, बस जो शेडो एरिया है वो थोड़ा सा ज़्यादा ब्राइट कर देता है iPhone XS, जो कि देखने में ज़्यादा अच्छा लगता है। अगर iPhone X की बात करते हैं तो वो थोड़ा सा डार्कर साइड पर रखता है। आप देख सकते हैं जितने भी शेडो एरिया हैं, जो वहाँ पर ब्लैक जगह आ रही थी वहाँ पर ये ज़्यादा ही डार्क कर देता है, जो कि देखने में थोड़ा बुरा लगता है। बाकी फर्स्ट नज़र में आपको दोनों की पिक्चर ऑलमोस्ट सेम सेम ही देखने को मिलेगी, बस लाइटली डायनेमिक रेंज ज़्यादा बेहतर है iPhone XS की। उसके बाद क्लोजअप की बात करते हैं तो क्लोजअप में भी सेम डिटेल देखने को मिली है। जैसे कि आप इस वाली पिक्चर में देख सकते हैं कि जो डार्क एरिया वो ज़्यादा ही डार्क कर गया था iPhone X, लेकिन XS ने थोड़ा अच्छे से कलर को मेंटेन किया, जो कि देखने में ज़्यादा अच्छा लगता है। आपको प्रैक्टिकल यूज़ ज़्यादा अच्छा देखने को मिलता है। आप डे बाय डे यूज़ करते हैं तो आपको ज़्यादा बेहतर iPhone X देखने को मिलने वाला है। बाकी ज़्यादा डिफरेंस नहीं है आपको, अगर एडिट कर लेते हैं तो दोनों के कलर आपको बिल्कुल सेम ही देखने को मिलने वाले हैं। उसके बाद जो सबसे इंटरेस्टिंग पार्ट है वो है इसकी पोर्ट्रेट मोड, क्योंकि पोर्ट्रेट मोड में बहुत ज़्यादा मेन डिफरेंस देखने को मिला है मुझे। पोर्ट्रेट में यहाँ आप देख सकते हैं कि क्लियर विनर iPhone XS है, क्योंकि iPhone XS की आप देख सकते हैं कि डायनेमिक रेंज बहुत ज़्यादा अच्छी आती है और चेहरे के कलर जो है वो बहुत अच्छे से मेंटेन करता है। जबकि 10 की बात करते हैं तो वो बहुत ही डार्क साइड पे चला जाता है, जो कि 2024 में बिल्कुल ही सेंस नहीं बनाती। जैसे कि ये वाली पिक्चर आप देख सकते हैं, इसमें क्लियर आपको iPhone XS के चेहरे की डिटेल ज़्यादा देखने को मिल रही है। इसमें भी देख सकते हैं कि डायनेमिक रेंज कितनी ज़्यादा बेहतर है, ज़मीन आसमान का फ़र्क देखने को मिलता है हमें दोनों फ़ोन की पिक्चर क्वालिटी में। और उसके बाद जो सबसे मेन बात है XS के अंदर, वो आप ब्लर को एडजस्ट कर सकते हो, ब्लर को ज़्यादा कम भी कर सकते हो, जबकि 10 के अंदर आपको ये ऑप्शन देखने को नहीं मिलती। तो एवरी शॉट आप क्लिक करते हो ना iPhone XS से तो वो अच्छा ही आता है, लेकिन iPhone 10 से क्लिक करते हो तो अगर आपने 10 पिक्चर क्लिक की हैं तो उसमें से सिर्फ 2 पिक्चर ही आपकी अच्छी आने वाली हैं। तो इतना बड़ा डिफरेंस आपको देखने को मिलता है दोनों की कैमरा क्वालिटी के अंदर। तो डेफिनेटली पोर्ट्रेट के लिए आपको XS ही कंसिडर करना चाहिए।
तो दोनों के डिटेल कैमरा सैंपल आपने देखे। सिंपल सा कंक्लूजन है कि अगर आप डेफिनेटली ज़्यादा बेहतर कैमरा चाहते हैं तो आपको iPhone XS ही बाय करना चाहिए। सो थोड़ी सी प्राइस ज़्यादा है, लेकिन इसके कैमरा एकदम से बहुत ज़्यादा इंप्रूव किए थे एप्पल ने। दोनों में बेशक सेम कैमरा देखने को मिलता है, लेकिन अगर आप iPhone X की बात करते हो, इसमें एक तो आप ब्लर एडजस्ट नहीं कर सकते, ज़्यादा कम नहीं कर सकते। उसके बाद इसके जो पिक्चर है वो थोड़ी डल साइड पर देखने को मिलती है, जिनमें डिटेल भी हल्की सी कम फील होती है। जबकि अगर आप iPhone XS की बात करते हो तो इसकी पिक्चर बहुत ज़्यादा शार्प है। स्टिल इसकी स्क्रीन टोन अभी तक iPhone 15 Pro Max से भी जाके कहीं ना कहीं मिलती है। इसको अभी तक एप्पल इस तरह की कुछ कलर ट्यून सपोर्ट करता है। और अगर उसके बाद वीडियोग्राफी की बात करें तो इसमें मुझे कोई ज़्यादा डिफरेंस देखने को नहीं मिला। बस वही बात कि जहाँ शेडो एरिया आता था वहाँ ये बिल्कुल एक्स डार्क कर देता था, जबकि XS की बात करते हो तो ये वेल मेंटेन करता है। तो मेरे ख्याल में मैग ने कभी भी iPhone X को कंसीडर नहीं किया करने को कहा आप लोगों को। और स्टिल 2024 में ये फ़ोन एक तो इसमें iOS 17 का अपडेट भी नहीं आया। तो मेरा नहीं ख्याल कि 2024 में किसी भी तरह से कैमरास के लिए iPhone X worth है, आपको बिल्कुल भी बाय नहीं करना चाहिए। लेना ही है तो इससे कम प्राइस में आप iPhone 7 Plus की तरफ चले जाइए या 8 Plus की तरफ चले जाइए, इसी तरह का कुछ कैमरा देखने को मिलता है। बाकी इस तरह की वीडियो मैं चैनल पर डालता रहता हूँ। किसी किस्म का कोई क्वेश्चन रहेगा आप नीचे कमेंट में जरूर पूछ सकते हो। अब अपने भाई को दीजिए इजाजत, मिलते हैं किसी नेक्स्ट और बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।